नमस्कार दोस्तों, आप पढ़ रहे हैं कक्षा बारहवीं NCERT English, जिसमें हम flamingo book का lesson 8 गोइंग प्लेसेस पढ़ रहे थे। इसके 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम कर चुके हैं। आज हम दो और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वो भी लॉन्ग टाइप के करेंगे। सबसे पहले तेरहवां क्वेश्चन ये करेंगे जो लॉन्ग टाइप के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और उसके बाद अगला क्वेश्चन ये करेंगे, ये भी लॉन्ग टाइप के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। तो दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बचे हैं, ध्यान से समझना। तो देखिए क्वेश्चन तेरह क्या है, why did Sophie like, Sophie क्यों पसंद करती है हर ब्रदर जियोफ, अपने भाई जियोफ को पसंद करती है more than any other person, अन्य किसी भी व्यक्ति से ज्यादा पसंद करती है। क्यों पसंद करती है ये हमें बताना है। फ्रॉम हर परस्पेक्टिव, परस्पेक्टिव का मतलब दृष्टिकोण, उसके दृष्टिकोण से, मतलब सोफी के दृष्टिकोण से व्हाट डिड ही सिंबलाइज, वह किस चीज का प्रतीक है, तो हमें ये बताना है। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, सोफी अपने भाई जियोफ को किसी अन्य व्यक्ति से ज्यादा पसंद क्यों करती थी, उसके दृष्टिकोण से जो जियोफ है वो किस चीज का प्रतीक था, ये हमें बताना है। तो देखिए चैप्टर में हमने आपको बताया था कि जियोफ ऐसा व्यक्ति था जिसपे सोफी विश्वास कर लेती थी। सोफी जो भी बात होती थी, जो भी सपने होते थे, वो सब जो है जियोफ को सुनाती रहती थी, क्योंकि उसके पिता जो थे गुस्सैल स्वभाव के थे, उसे तो सुना नहीं सकती है। और उसका छोटा भाई डेरिक जो था उसका मजाक उड़ाता रहता था, और उसकी जो सहपाठी फ्रेंड जानसी थी वो सभी को बता देती थी, यदि उसे कोई बात बताई जाए तो वो दूसरों तक फैला देती थी, तो उस पर वो भरोसा नहीं करती थी, केवल जियोफ पे ही भरोसा करती थी। तो जियोफ ही ऐसा व्यक्ति था जिसपे वो अच्छे से भरोसा कर सकती थी कि सभी सीक्रेट वो अपने पास रखेगा, वो किसी को नहीं बताएगा। तो ये है, इस वजह से वो उसे लाइक करती थी। अब वो किस चीज का प्रतीक था? सोफी के दृष्टिकोण से जो जियोफ था एक बड़ा भाई तो था ही, वो मानती थी कि ये हमें नीरस जीवन से मुक्ति दिलाएगा। इस बात का प्रतीक था, जो नीरस जीवन उनका चल रहा था उस नीरस जीवन से मुक्ति दिलाएगा जियोफ, ऐसा जो है सोफी मानती थी। तो देखिए आंसर बताया गया, जियोफ ही एकमात्र व्यक्ति है ऐसा जो सोफी की कल्पनाओं लंबे समय से सजोए हुए सपनों के लिए सुनता है, क्योंकि उसके पिता गुस्सैल स्वभाव के हैं। छोटा जो डेरिक है वो उसके अमीर होने का मजाक बनाता है। उसकी सहपाठी जो जॉन्सी है वो नोजी है। नोजी का मतलब है वो ताक झांक करती रहती है, यहाँ की बात वहां करती रहती है, तो उस पर विश्वास नहीं किया जा सकता किसी सीक्रेट को लेके। केवल जियोफ ही ऐसा है जो अपने आप तक जो है सभी सीक्रेट रखता है, उस पर विश्वास करती है सोफी। और सोफी के दृष्टिकोण से जियोफ नीरस जीवन से मुक्ति दिलाएगा, बड़ा भाई तो है ही, नीरस जीवन से मुक्ति दिलाएगा, इसका प्रतीक भी है। जो नीरस जीवन वो जीते आ रहे थे उस नीरस जीवन से वो मुक्ति दिलाएगा। तो देखिए ये पांच लाइनें ट्रांसलेट हमें करनी है। तो सबसे पहले तो हम मीनिंग देख लेते हैं कौन कौन से कठिन है।
तो देखिए पहला वर्ड देखिए द ओनली पर्सन यानी केवल एकमात्र व्यक्ति, द ओनली पर्सन हु यानी जो, और फिर फैंटेसी होती है कल्पना, आपको पता है, तो फैंटेसीज बहुवचन हो जाएगा कल्पनाओं के लिए। लॉन्ग यानी लंबे समय से, संजोए के लिए बस एक वर्ड आपको याद रखना है, चेरिश्ड कहते हैं। तो यहाँ पे बस एक शब्द आपको याद रखना है, चेरिश्ड का मतलब संजोए हुए, और ड्रीम्स यानी सपने, और टू यानी के लिए सुनना को लिसन कहते हैं, ये आपको पता होगा। तो लिसन का मतलब होता है सुनना, प्रेजेंट सिंपल होगा तो लिसन में एस और जोड़ देंगे। द ओनली पर्सन केवल एकमात्र व्यक्ति, हु यानी जो, फैंटेसी होती है कल्पना, फैंटेसीज बहुवचन हो जाएगा। लॉन्ग यानी लंबे समय से, चेरिश्ड यानी संजोए हुए, ड्रीम्स यानी सपने, टू यानी के लिए, और लिसन यानी होता है सुनना। फिर आगे देखिए उसके पिता यानी कि सोफी के पिता की बात हो रही है, तो यहाँ पे हर फादर और शॉर्ट टेम्पर्ड नेचर, ये आप पढ़ चुके हैं, गुस्सैल स्वभाव वाले को शॉर्ट टेम्पर्ड नेचर कहते हैं। और लिटिल डेरिक उसके अमीर होने का, देखिए अमीर को रिच कहते हैं, लेकिन अमीर होने को यहाँ पे जो कहा गया है ग्रोइंग रिच कहा गया है। तो ध्यान रखना ग्रोइंग रिच का मतलब होता है अमीर होना, तो ग्रोइंग रिच हो गया। और ऑफ यानी का फन यानी मजाक होता है, मेक यानी बनाना, प्रेजेंट सिंपल है तो मेक में एस जोड़ देंगे तो मेक्स बनाता है, फन मजाक बनाता है, ऑफ यानी का, और हर यानी उसके ग्रोइंग रिच यानी अमीर होने का, लिटिल डेरिक यानी छोटा डेरिक, और फिर शॉर्ट टेम्पर्ड नेचर यानी गुस्सैल स्वभाव वाले, और हर फादर यानी उसके पिताजी। फिर आगे देखिए क्या उसकी जो क्लासमेट है सहपाठी जॉन्सी, वो क्या है, नोजी है, मतलब यहाँ की बात वहां बता देती है, उस पर सीक्रेट को लेके भरोसा नहीं किया जा सकता है। भरोसा करना ट्रस्ट होता है, ध्यान रखना। तो ट्रस्ट जो होता है, ट्रस्ट का थर्ड फॉर्म ट्रस्टेड होता है, क्योंकि वाक्य पैसिव वॉइस में बनाना होगा। और देखिए को लेकर, को लेकर या के साथ विथ होता है, तो विथ आ सीक्रेट यानी सीक्रेट को लेकर, विथ आ सीक्रेट ध्यान रखेंगे। और पर भरोसा करना होता है ट्रस्ट, किसी पर भरोसा करना होता है ट्रस्ट, ध्यान रखना। ओनली यानी केवल होता है, और जियोफ को जियोफ पर भरोसा करना ट्रस्ट होता है। अपने आप तक, देखिए जियोफ को अपने आप के लिए क्या लिखना पड़ेगा, हिमसेल्फ लिखना पड़ेगा। टू हिमसेल्फ यानी अपने आप तक, तक के लिए टू लिखा गया, to himself. All the secrets सभी सीक्रेट, और कीप यानी रखना होता है, लेकिन टू लगा के लिख देंगे, टू कीप यानी रखने का, ट्रस्ट करना यानी भरोसा करना, यहां भी पैसिव वॉइस होगा तो ट्रस्टेड हो जाएगा। फिर आगे देखिए उसके दृष्टिकोण से, ये तो क्वेश्चन में दिया गया है, उसके दृष्टिकोण से यानी फ्रॉम हर पर्सपेक्टिव दिया गया है। फिर इसके बाद जियोफ नीरस जीवन, नीरस के लिए ध्यान देना, यहाँ पे मोनोटोनस लिखा गया है, तो मोनोटोनस का मतलब होता है नीरस, तो ध्यान रखना spelling M O N O T O N O U S, monotonous होता है लाइफ यानी जीवन। और मुक्ति, देखिए मुक्ति या आजादी को लाइबर्टी कहते हैं, तो ध्यान रखना लाइबर्टी यानी आजादी होती है या मुक्ति के लिए लिखा गया है। और ईल्डर ब्रदर यानी बड़ा भाई होता है और एन आर्टिकल लगाएंगे तो एन ईल्डर ब्रदर। और प्रतीक है या प्रतीक होना क्वेश्चन में है, सिंबोलाइज यानी प्रतीक होना, जो वे जीते जा रहे थे। देखिए जीना जो होता है लिव क्रिया होती है और लिव में आईएनजी लगाएंगे तो लिविंग हो जाएगा। तो कौन कौन से वर्ड यहाँ पे कठिन है, एक तो चेरिश्ड यानी संजोए, और लिसन यानी सुनना हो गया, ग्रोइंग रिच यानी अमीर होने की बात हो गई, और फिर मोनोटोनस यानी कि नीरस हो गया, और लाइबर्टी यानी मुक्ति हो गई, और फिर यहाँ पे लिविंग यानी जीने की बात हो गई। बाकी सभी वर्ड सरल हैं। यहाँ टू हिमसेल्फ हो जाएगा, ऑल द सीक्रेट्स हो जाएगा, और टू कीप रखने का हो जाएगा, विथ अ सीक्रेट सीक्रेट को लेकर हो जाएगा, मेक बनाना, फन यानी मजाक बनाना, लॉन्ग लंबे समय से, फैंटेसी यानी कल्पना होती है, शॉर्ट टेम्पर्ड नेचर हो जाएगा। बाकी सभी वर्ड सरल हैं। तो देखिए पहली लाइन यदि हम देखें तो जियोफ सब्जेक्ट हो जाएगा, फिर इज सहायक क्रिया। देखिए जियोफ ही एकमात्र ऐसा व्यक्ति है तो जियोफ सब्जेक्ट इज सहायक क्रिया, द ओनली पर्सन एकमात्र व्यक्ति। देखिए ही के लिए लिखना जरूरी नहीं है, तो यहाँ Geoff is the only person who यानी जो हो जाएगा, और सुनता है यानी कि लिसन कहते हैं, प्रेजेंट सिंपल है, एस लगा के लिसन्स, और फिर टू यानी के लिए। और इसके बाद देखिए ये पूरा का पूरा वर्ड आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा छठवें नंबर पे। तो सोफी अपोस्ट्रोफी एस और फैंटेसी होती है कल्पना, फैंटेसीज हो जाएगा, एंड लॉन्ग लंबे समय से, चेरिश्ड यानी सजोए हुए, और ड्रीम्स यानी सपनों को। तो यहाँ पे पहला वाक्य कैसे बनाएंगे, Geoff is the only person who listens जो सुनता है, टू के लिए, Sophie apostrophe S fantasies and long लंबे समय से, चेरिश्ड यानी सजोए हुए, ड्रीम्स यानी सपनों को। फिर आगे देखेंगे उसके पिता यानी हर फादर, और फिर इज सहायक क्रिया हो जाएगी, और यहाँ शॉर्ट टेम्पर्ड नेचर यानी गुस्सैल स्वभाव वाले। तो यहाँ पे हर फादर इज सहायक क्रिया शॉर्ट टेम्पर्ड यानी गुस्सैल स्वभाव वाले। अब देखिए लिटिल डेरिक जो है, लिटिल डेरिक यानी छोटा भाई जो डेरिक है वो मेक्स यानी बनाता है, मेक्स फन मजाक बनाता है, ऑफ यानी का, ऑफ यानी का, हर यानी उसके, ग्रोइंग रिच यानी अमीर होने का। तो यहाँ पे जो लिटिल डेरिक है वो मेक्स फन मजाक बनाता है, ऑफ यानी का, हर यानी उसके, ग्रोइंग रिच यानी अमीर होने का। तो her father is short tempered nature और लिटिल डेरिक जो है मेक्स फन मजाक बनाता है, ऑफ हर ग्रोइंग रिच हो जाएगा। फिर इसके बाद उसकी सहपाठी जानसी यानी कि हर क्लासमेट जानसी, और फिर इज सहायक क्रिया, और फिर नोजी, नोजी है यानी ताक झांक करने वाली है या दूसरों को बताने वाली कह सकते हैं। तो her classmate Jansi is nosy and और जो है उस पर सीक्रेट को लेके भरोसा नहीं किया जा सकता है। ये वाक्य पैसिव वॉइस का है। तो पैसिव वॉइस का कैसे हम बनाएंगे, तो एंड सी यानी कि उस पर, उस पर यानी जॉनसी की बात हो रही है तो एंड सी हो जाएगा। अब देखिए यहां पे नहीं लिखा है और सकता है यानी कैन नॉट, कैन नॉट को कांट भी कह सकते हैं, तो यहां कांट लिखा गया है। और फिर भरोसा करना यानी ट्रस्ट होता है, लेकिन पैसिव वॉइस बनाएंगे तो बी लगा के थर्ड फॉर्म यानी बी ट्रस्टेड हो जाएगा, और विथ आ सीक्रेट यानी एक सीक्रेट को लेकर। तो यहां पे and she, and she can't और नहीं किया जा सकता है, और बी ट्रस्टेड, एंड सी और फिर कांट यानी नहीं किया जा सकता, और बी लगा के ट्रस्टेड, तो बी ट्रस्टेड और फिर विथ आ सीक्रेट यानी एक सीक्रेट को लेकर। तो यहां पे her classmate Jansi is nosy and she, and she और उस पर कांट नहीं किया जा सकता, बी ट्रस्टेड, बी लगा के third form with a secret यानी एक सीक्रेट को लेकर। देखिए पर भरोसा करना ट्रस्ट होता है। फिर आगे देखेंगे केवल ओनली जियो, केवल जियो पर ही यानी ओनली जियो, केवल जियो पर ही, और फिर भरोसा किया जा सकता है, सकता है यानी कि कैन लिखेंगे और फिर बी ट्रस्टेड लिखेंगे क्योंकि पैसिव वॉइस ये भी होगा, तो बी लगा के थर्ड फॉर्म, तो ओनली जियो केवल जियो पर ही, और फिर कैन बी ट्रस्टेड भरोसा किया जा सकता है, टू कीप रखने का, all secrets, all the secret, सभी सीक्रेट रखने का, और टू हिमसेल्फ यानी अपने आप तक, तो ओनली जियो केवल जियो पर ही कैन बी ट्रस्टेड भरोसा किया जा सकता है, टू कीप यानी रखने का, ऑल द सीक्रेट्स यानी सभी सीक्रेट रखने का, टू हिमसेल्फ यानी अपने आप तक। फिर आगे देखेंगे उसके दृष्टिकोण से, ये लिखा है क्वेश्चन में कि फ्रॉम हर पर्सपेक्टिव यानी उसके दृष्टिकोण से, और फिर लिखेंगे हम जियो, जियो सबसे पहले लिखेंगे, जियो क्या है, प्रतीक है। देखिए प्रतीक होना को सिंबोलाइज कहते हैं, तो यहां भी हम सिंबोलाइज कहेंगे, लेकिन प्रेजेंट सिंपल होगा क्योंकि प्रतीक होता है कहें या प्रतीक है, तो प्रेजेंट सिंपल सिंबोलाइजेस हो जाएगा, एस लगाएंगे क्योंकि प्रेजेंट सिंपल है तो सिंबोलाइजेस हो जाएगा। और फिर ईल्डर ब्रदर होता है बड़ा भाई, एक के लिए आर्टिकल एन लगाएंगे तो एन ईल्डर ब्रदर एक बड़े भाई का प्रतीक है, एंड वह नीरस जीवन से मुक्ति दिलाने का भी प्रतीक है, मुक्ति को लाइबर्टी कहा गया है, लाइबर्टी फ्रॉम, और फिर नीरस जीवन को हमने बताया मोनोटोनस लाइफ यानी नीरस जीवन हो जाएगा। तो यहां पे उसके दृष्टिकोण से, उसके दृष्टिकोण को लिखा गया फ्रॉम हर पर्सपेक्टिव जो है, और फिर जियो और सिंबोलाइजेस और an elder brother and लाइबर्टी मुक्ति, फ्रॉम यानी से, और मोनोटोनस लाइफ यानी कि नीरस जीवन से, जो वे जीते जा रहे थे। देखिए वे जीते जा रहे थे तो दे हो जाएगा और लिविंग होता है जीते जाना, लेकिन ये टेंस जो है परफेक्ट कंटिन्यूअस है, इस वजह से पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में हैड बीन सहायक क्रिया लगा के आईएनजी फॉर्म, तो दे हैड बीन सहायक क्रिया लगा के लिविंग यानी जीते जा रहे थे, तो दे हैड बीन लिविंग हो जाएगा। देखिए भले ही यहाँ समय नहीं आ रहा है, लेकिन समय का बोध होते जा रहा है यहाँ पे कि वे जीते जा रहे थे, जी रहे थे यदि कहते तो कंटिन्यूअस भी बना सकते हैं। एक बार पूरा आंसर रिपीट कर लेते हैं। तो जियो इज सहायक क्रिया द ओनली पर्सन एकमात्र व्यक्ति है, हु यानी जो, और लिसन्स सुनता है टू के लिए, Sophie apostrophe S fantasies and long लंबे समय से चेरिश्ड सजे सजोए हुए और ड्रीम्स यानी सपनों को। और फिर her father is short tempered nature, little Derek makes fun मजाक बनाता है ऑफ हर ग्रोइंग रिच उसके अमीर होने का। और फिर her classmate Jansi is nosy, nosy है वो ताकझाक करने वाली है, मतलब दूसरों को बताने वाली है। एंड सी और उस पर, एंड सी और उस पर कांट बी ट्रस्टेड भरोसा नहीं किया जा सकता विथ अ सीक्रेट, सीक्रेट को लेकर। ओनली जियो केवल जियो पर ही, ओनली जियो केवल जियो पर ही कैन बी ट्रस्टेड भरोसा किया जा सकता है टू कीप रखने का, ऑल द सीक्रेट सभी सीक्रेट रखने का, टू हिमसेल्फ यानी अपने आप तक। और फिर ये क्वेश्चन में मिल जाएगा कि from her perspective Geoff symbolises, symbolise भी क्वेश्चन में, an elder brother and liberty from monotonous life they had been living. तो इस प्रकार से हमारा आंसर बन जाएगा। देखिए आंसर बहुत सरल सा है, ट्रांसलेट से यदि आप बनाते हो दो तीन बार प्रैक्टिस करोगे आराम से बन जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है व्हाट सोशियो। देखिए सोशियो का मतलब होता है सामाजिक, इकोनॉमिक यानी आर्थिक, और बैकग्राउंड यानी कि होती है पृष्ठभूमि। तो यहाँ कौन सी सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि डिड सोफी बिलोंग टू यानी कि सोफी जो है संबंध रखती है, सोफी किस प्रकार की सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि से संबंध रखती थी। और व्हाट आर द इंडिकेटर्स, क्या संकेत हैं, इंडिकेटर्स यानी संकेत हैं of her family's financial status. देखिए यहाँ वित्तीय स्थिति, उसके परिवार की वित्तीय स्थिति कैसी थी, इसके लिए कुछ संकेत बताए गए होंगे, वो संकेतक क्या हैं, ये है क्वेश्चन। तो देखिए यहाँ पे सोफी किस सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि से संबंध रखती थी, उसके परिवार की वित्तीय स्थिति के संकेतक क्या है। तो देखिए इस चैप्टर में बताया गया है कि सोफी एक निम्न मध्यम वर्गीय परिवार से है।
और जो है वह एक छोटे से मकान में माता पिता और दो भाई जिनका नाम जियोफ और डेरिक है उनके साथ रहती है। स्कूल से जब वो घर आती है तो देखती है कि स्टोव जल रहा है, उसकी भाप निकल रही है, तो उसे घुटन महसूस होती है। जब वो घर में कोने में रखी हुई गंदी प्लेटों को, गंदे बर्तनों को देखती है तो उसे घृणा होती है। उसके पिता की बात करें तो एक मेहनती मजदूर हैं। उसका बड़ा भाई एक गैरेज में मैकेनिक के रूप में काम करता है और उसका परिवार चाहता था कि सोफी का स्कूल जल्दी खत्म हो जाए और उसके तुरंत बाद सोफी काम करना शुरू कर दे। ये सब जो है उसकी वित्तीय स्थिति के संकेत देते हैं। तो देखिए आंसर बताया गया, सोफी एक निम्न मध्यम वर्गीय सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि से संबंध रखती है। वह अपने माता पिता, दो भाई जियोफ और डेरिक के साथ एक छोटे से मकान में रहती थी। जब वह स्कूल से घर वापस आती थी तो वह स्टोव की भाप से उसे घुटन महसूस होती है और कोने में जो ढेर लगे हुए गंदे बर्तन होते हैं उनसे उसे घृणा होती है। उसके पिता एक मेहनती मजदूर हैं। बड़ा भाई जियोफ एक गैरेज में मैकेनिक के रूप में काम करता है। उसका भाई चाहता था कि सोफी भी स्कूल के बाद तुरंत काम करना शुरू कर दे या कार्य ज्वाइन कर ले। ये सब जो है उसकी परिवार की वित्तीय स्थिति के संकेतक बताए गए हैं कि उसकी वित्तीय स्थिति अच्छी नहीं थी उसके परिवार की। अब देखिए ये आंसर भी लॉन्ग टाइप वाला है, इस वजह से बड़ा आंसर होगा, लेकिन ध्यान से यदि आप समझेंगे तो बहुत सरल लगने लगेगा। सबसे पहले तो हम कठिन मीनिंग देख लेते हैं। तो देखिए पहली लाइन यदि हम देखें तो सोफी एक निम्न मध्यम वर्गीय यानी कि लोअर मिडिल क्लास, आ लोअर मिडिल क्लास का मतलब है एक निम्न मध्यम वर्गीय। फिर सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि, तो यहाँ पे ये लिखा है सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड से संबंध रखना। देखिए संबंध रखना बिलोंग टू होता है, तो ये क्वेश्चन में दिया गया है बिलोंग टू। तो यहाँ पहली लाइन के तो सभी वर्ड सरल हैं। आ लोअर मिडिल क्लास, ध्यान रखना आ लोअर मिडिल क्लास। और फिर वह अपने माता पिता, तो यहाँ पे माता पिता मतलब पेरेंट्स होते हैं, हर पेरेंट्स अपने माता पिता एंड टू ब्रदर और दो भाई जियोफ एंड डेरिक विथ यानी कि साथ। और फिर आ स्मॉल हाउस, एक छोटे से मकान की बात हो रही है, आ स्मॉल हाउस। और इन मतलब में लिव यानी रहना होता है, ये तो आपको पता होगा, इन यानी होता है मैं, लिव यानी रहना होता है। जब वो स्कूल से घर वापस आती है, देखिए रिटर्न होता है वापस आना, तो रिटर्न ध्यान रखेंगे। स्टोव को स्टोव कहते हैं, ऑफ मतलब की होता है भाप के लिए स्टीम कहा जाता है, ध्यान रखना। तो पहला शब्द हमने देखा स्टीम का मतलब होता है भाप, तो पहला शब्द हमने देखा वाष्प या भाप को स्टीम कहते हैं। घुटन, देखिए घुटन के लिए चोक्ड लिखा गया है, यहाँ पे चोक कहते हैं, तो C H O K E D choked होता है, चोक्ड मतलब घुटन, और फील करना यानी महसूस करना होता है, ये तो आपको पता होगा। तो व्हेन यानी कि होता है जब, और फिर आफ्टर यानी के बाद, और घर को होम कह सकते हैं, हाउस भी कह सकते थे, और रिटर्न यानी वापस आना, और स्टोव को स्टोव, स्टीम यानी भाप, और चोक्ड यानी घुटन, और फील यानी महसूस करना होता है। फिर आगे देखिए वह कोने में, कॉर्नर होता है, कोना ये सबको पता है, तो कॉर्नर यानी कोना होता है, और ढेर लगे हुए। देखिए एक क्रिया होती है पाइल, पाइल का मतलब होता है ढेर लगाना, लेकिन पाइल का थर्ड फॉर्म होता है पाइल्ड यानी ढेर लगे हुए। तो कौन सा वर्ड हो गया? पाइल्ड हो गया यानी ढेर लगे हुए। डर्टी यानी गंदे, और डिशेस यानी बर्तन या प्लेटें कहलाती हैं, तो डर्टी डिशेस। और घृणा करना, किसी से घृणा करना होता है हेट, ध्यान रखना हेट का मतलब किसी से घृणा करना। तो यहाँ पे डर्टी डिशेस हो गई, हेट हो गया घृणा करना, पाइल्ड हो गया ढेर लगे हुए, कॉर्नर होता है कोना, तो इन आ कॉर्नर एक कोने में हो जाएगा। और फिर आगे देखिए उसके पिता एक मेहनती मजदूर हैं। देखिए मेहनती मजदूर का मतलब होता है हार्ड लेबरर होता है, ध्यान रखना हार्ड लेबरर हो जाएगा मेहनती मजदूर। और फिर उसका बड़ा भाई जो है गैरेज में मैकेनिक के रूप में काम करता है। देखिए एज यानी होता है के रूप में, वर्क यानी काम करना, आ मैकेनिक हो जाएगा, इन आ गैरेज, आ गैरेज हो जाएगा, इन हो जाएगा। और फिर एल्डर ब्रदर यानी बड़ा भाई हो जाएगा, जियोफ को जियोफ कहेंगे, हर यानी उसका हो जाएगा। तो ये तो बहुत सरल सा वाक्य है। फिर आगे देखिए उसका परिवार यानी कि सोफी का परिवार, हर फैमिली कहेंगे, और वांट यानी चाहना होता है। और फिर यहाँ पे के बाद आफ्टर होता है, तुरंत ही, इमीडिएटली यानी तुरंत ही, कार्य यानी वर्क, ज्वाइन कर ले यानी ज्वाइन होता है। तो ये तो बहुत सरल से वर्ड है, बस यहाँ इमीडिएटली यानी तुरंत ही। और फिर ये लाइन लगभग क्वेश्चन की है, दीज यानी ये होता है, ध्यान रखना। तो दीज का मतलब होता है ये, बाकी ये लाइन क्वेश्चन की है। तो कौन कौन से वर्ड हमने देखे? दीज यानी ये देखा, इमीडिएटली यानी तुरंत ही देखा, और फिर हार्ड लेबरर यानी मेहनती मजदूर देखा, और फिर कॉर्नर यानी कोना होता है, पाइल्ड यानी ढेर लगे हुए, डर्टी डिशेस यानी गंदे बर्तन, हेट यानी घृणा करना होता है, और फिर रिटर्न यानी वापस लौटना होता है, स्टीम यानी भाप होती है, चोक्ड यानी घुटन, फील यानी महसूस करना होता है। बाकी सभी वर्ड सरल हैं। यहाँ आ लोअर मिडिल क्लास हो जाएगा। देखिए पहला वाक्य यदि हम देखें तो सोफी सब्जेक्ट हो जाएगा, इसके बाद बिलोंग्स टू हो जाएगा क्योंकि प्रेजेंट सिंपल है, ये लिखा बिलोंग टू, प्रेजेंट सिंपल बनाएंगे ना तो एस लगा के बिलोंग्स टू। और फिर इसके बाद यहाँ पे पूरा आप लिखेंगे एक निम्न मध्यम वर्गीय सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि, ये पूरा आपको लिखना पड़ेगा। तो आ लोअर मिडिल क्लास और फिर सामाजिक सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड हो जाएगा पूरा पृष्ठभूमि तक। तो पहला वाक्य कैसे बना, सोफी बिलोंग्स टू, और फिर कहाँ बिलोंग करती है वो, आ lower middle class socio economic background. फिर आगे देखिए वह यानी कि सी, वह यानी कि सी लिव्स रहती है, इन यानी में, आ स्मॉल हाउस एक छोटे से मकान में रहती है, विथ के साथ, और किन किन के साथ रहती है, हर पेरेंट्स अपने माता पिता एंड टू ब्रदर और दो भाई जियोफ एंड डेरिक के साथ रहती है। तो ये सब लिख देंगे। तो सी यानी वह लिव्स रहती है इन आ स्मॉल हाउस एक छोटे से घर में, विथ यानी के साथ, और हर यानी अपने पेरेंट्स माता पिता and two brother Geoff and Derek के साथ।
जब वह स्कूल के बाद घर वापस आती है तो व्हेन सी जब वह रिटर्न में एस, क्योंकि प्रेजेंट सिंपल है, रिटर्न्स होम यानी घर वापस आती है, आफ्टर स्कूल यानी स्कूल के बाद, तो व्हेन सी जब वह रिटर्न्स यानी वापस लौटती है या वापस आती है, होम यानी घर, आफ्टर स्कूल स्कूल के बाद, तो वह स्टोव की भाप से घुटन महसूस करती है। वह यानी कि सोफी की बात हो रही है तो सी लिखेंगे, सी यानी वह फील्स यानी महसूस करती है, चोक्ड यानी घुटन महसूस करती है, और विथ स्टीम यानी भाप से, तो विथ द स्टीम यानी कि भाप से जो वाष्प निकलती है उससे, तो विथ द स्टीम यानी भाप से, ऑफ द स्टोव यानी स्टोव की, ऑफ द स्टोव यानी स्टोव की, सी यानी वह फील्स महसूस करती है, चोक्ड यानी घुटन, और फिर with the steam of the stove हो जाएगा। फिर आगे देखिए, और वह एंड सी और वह एंड सी और वह, और हेट में एस लगाएंगे, हेट्स घृणा करती है, किस चीज से घृणा करती है, द डर्टी डिशेस यानी गंदे बर्तनों से, गंदी प्लेटों से, द डर्टी डिशेस और जो कि पाइल्ड यानी जिनका ढेर लगा हुआ है, इन आ कॉर्नर एक कोने में, तो एंड सी और वह हेट्स घृणा करती है द डर्टी डिशेस से जो कि पाइल्ड उनका ढेर लगा हुआ है, इन आ कॉर्नर एक कोने में। फिर आगे देखिए, उसके पिता यानी हर फादर, उसके पिता इज सहायक क्रिया, और फिर क्या है, आ हार्ड लेबरर है, एक मेहनती मजदूर हैं, तो her father is a hard labourer and, and और उसका बड़ा भाई यानी कि हर यानी उसका elder brother, and her elder brother जो जियोफ है वो क्या वर्क्स यानी काम करता है, वर्क्स काम करता है एज के रूप में, आ मैकेनिक एक मैकेनिक के रूप में, इन आ गैरेज यानी एक गैरेज में। तो यहाँ पे her father is a hard labourer है, हार्ड लेबरर यानी मेहनती मजदूर हैं, and her elder brother Geoff works काम करता है एज के रूप में आ मैकेनिक और इन आ गैरेज यानी एक गैरेज में। फिर आगे देखिए, उसका परिवार चाहता है यानी हर फैमिली उसका परिवार, हर फैमिली वांट्स यानी चाहता है, हर फैमिली वांट्स चाहता है कि जो सोफी है वो ज्वाइन कर ले। देखिए एक क्रिया लिख गई, दूसरी क्रिया टू लगा के लिखेंगे, टू ज्वाइन, वो ज्वाइन कर ले, क्या ज्वाइन कर ले, वर्क यानी काम ज्वाइन कर ले, इमीडिएटली तुरंत ही, आफ्टर यानी के बाद, हर स्कूल अपने स्कूल के बाद, मतलब उसके स्कूल की पढ़ाई के बाद। तो हर फैमिली वांट्स चाहती है कि सोफी टू ज्वाइन, ज्वाइन कर ले work immediately after her school. फिर आगे देखिए दीज यानी कि होता है ये, तो दीज हो जाएगा, फिर आर सहायक क्रिया हो जाएगी। फिर देखिए ये पूरा का पूरा वर्ड आपको क्वेश्चन में मिल जाएगा, तो दीज आर और ये वर्ड क्वेश्चन में देखिए कहाँ पे है ये वर्ड पूरा, देखिए ये रहा यहाँ पे the indicators of her family apostrophe financial status. तो यहाँ पे दीज आर और फिर क्वेश्चन की line the indicators of her family financial status लिख देंगे।
एक बार पूरा आंसर रिपीट कर लेते हैं। तो ध्यान देना यहाँ पे कि सोफी सबसे पहले हमने लिखा, फिर बिलोंग्स टू क्वेश्चन में है, फिर आ लोअर मिडिल क्लास, फिर सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड क्वेश्चन में मिल जाएगा। और सी वह जो है लिव्स रहती है इन आ स्मॉल हाउस, एक छोटे से घर में, विथ के साथ her parents and two brother Geoff and Derek के साथ। और फिर व्हेन सी जब वह रिटर्न्स लौटती है, होम घर लौटती है आफ्टर स्कूल, स्कूल के बाद, तो सी फील्स उसे महसूस होता है चोक्ड, घुटन महसूस होती है विथ द स्टीम भाप से, ऑफ द स्टोव, स्टोव की भाप से। एंड सी और वह हेट्स घृणा करती है द डर्टी डिशेस गंदे बर्तनों से, जो कि पाइल्ड जिनका ढेर लगा हुआ है इन अ कॉर्नर एक कोने में। और फिर her father is a hard labourer है, हार्ड लेबरर है and her elder brother Geoff works काम करता है एज के रूप में आ मैकेनिक इन आ गैरेज, एक गैरेज में काम करता है। और फिर हर फैमिली वांट्स उसका परिवार चाहता है सोफी टू ज्वाइन, ज्वाइन कर ले, वर्क ज्वाइन कर ले इमीडिएटली तुरंत ही आफ्टर हर स्कूल अपने स्कूल के बाद। और फिर दीज आर, और ये लाइन क्वेश्चन की है, the indicators of her family's financial status. तो देखिए इस प्रकार से हमारा आंसर बन जाएगा और इसमें कोई भी कठिन वर्ड ऐसे नहीं आए हैं जो आपको पता ना हो, तो बहुत सरल सा आंसर हो जाएगा। तो आज की ये दोनों क्वेश्चन लॉन्ग टाइप के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, आप इन दोनों आंसरों को कंप्लीट कर लेना। इसी के साथ ये चैप्टर हमारा यही कंप्लीट होता है। धन्यवाद।